Welcome to our channel support me raj.
Hello friends, my name is Raj और आज के इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि जो photoshop होता है जिसमें हम सिलेक्शन करते हैं फ़ोटो का, उनमें हम इन टूल को यूज करते हैं ज़्यादातर, जैसे कि लेसो टूल है और पॉलीगोनल लेसो टूल है, एक मैग्नेटिक टूल है। इन तीन टूल को तो हम यूज करते ही हैं और साथ में इस पेन टूल को ज़्यादा यूज करते हैं क्योंकि पेन टूल सबसे बेहतर और सबसे अच्छा सिलेक्शन हमको मिल जाता है इससे। तो हम क्विकली सिलेक्शन की बात करें जो कि सबसे फास्ट, वो एक तो है Quick Selection tool और दूसरा है magic wand tool. अगर हम इन दोनों टूल को यूज करेंगे तो बहुत फास्ट सिलेक्शन बना पाएंगे। तो हम पहले करते हैं magic wand tool को, ठीक है, इसको हम देखते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इसकी सेटिंग कुछ इस प्रकार से है। अगर आप इस पर रखेंगे तो देखिए, अगर मैंने इस यहाँ पे क्लिक किया ना तो इसने इसी एरिया को कैप्चर किया जो इसी कलर में एडजस्ट करता है। जैसे कि यहाँ पे रेड आ गया है तो ये रेड पे नहीं आया। जैसे कि जो कलर है इसका नाम मुझे पता नहीं है पर ये कौन सा है, पर जिस कलर में ये रह गया है। अगर मैं यहाँ पे रेड पे करूँ ना तो ये यहाँ से हट जाएगा और इस रेड पे आ जाएगा। तो ये तो आपने देख ही लिया है। अगर मैं इस रेड पे क्लिक करूँ तो इस रेड से हट जाएगा और इस पे आएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका ये जो सिलेक्शन हो रहा है वो सभी बॉक्स में आ जाए, जैसे कि यहाँ पे ये प्लस का है, अगर आप इसे दबाएंगे तो आप इसे भी एडजस्ट कर लेगा और इसे भी कर लेगा और इसे भी कर लेगा और इसे भी कर लेगा। अगर आप इसे यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे रेड कलर है, अगर मैं यहाँ पे करूँगा ना तो इसने इस जो ड्रेस है उनको भी डिटेक्ट कर लिया है, क्योंकि ये इसकी जो कलर है बैकग्राउंड का और इनका जो ड्रेस कलर है उससे मैच हो रहा है। तो इसी प्रकार से हमको जो मैचिंग ना देखते हुए को अच्छे से बारीकी से चेक करना है कि हमें मैचिंग तो नहीं देख रहा है। तो उसी प्रकार से देखिए इससे मैचिंग पकड़ ली है कपड़े की, तो इसी प्रकार से आपको ये नहीं करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये और टूल्स हैं, अगर आप इनसे करेंगे तो ये देखिए आप दूसरी जगह क्लिक नहीं कर पाएंगे, सिर्फ वहीं पे रहेगा। ऐसे अगर आप इसे बढ़ा लेते हैं, चार पांच बॉक्स सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए चार बॉक्स हमारे सेलेक्ट हैं। अगर हम इस सेलेक्ट को ले लेंगे, यहाँ पे इस सेलेक्ट को ले लेंगे और हम क्लिक करेंगे तो ये हट जाएगा, और इस पर क्लिक किया तो ये हट जाएगा, और इस पर क्लिक किया तो ये हट जाएगा। तो आप ये समझ गए होंगे कि ये हटाने के लिए है माइनस और ये प्लस है जोड़ने के लिए। अब हम जोड़ेंगे तो यहाँ पे जुड़ जाएगा, ये देखिए। तो इस प्रकार से आप इन सबको ध्यान में रखते हुए इस पेन टूल को यूज करें। तो हम इस प्लस वाले को ज़्यादा यूज करते हैं, तो हम इस प्लस वाले को ज़्यादा यूज करते हैं ऐड सिलेक्शन के लिए, डिसलेक्ट। तो आप समझ गए होंगे कि जो magic wand tool है वो किस काम के लिए होता है। जो सॉलिड बैकग्राउंड होता है, एक सॉलिड कलर पे होता है। जैसे कि मैं आप एक फ़ोटो दिखाने वाला हूँ। जैसे आप देख रहे हैं हमारे पास ये फ़ोटो है और इस फोटो में अगर हम magic wand tool को यूज करें तो अगर हम एक क्लिक बैकग्राउंड पे कर देंगे, कोई से भी कर दीजिए, आप इसे कर दीजिए, ऐड सेक्शन वाली कर दीजिए, आप इसे कर दीजिए या फिर ये ऐड सिलेक्शन एडिशन से अगर इससे करेंगे तो भी हो जाएगा। अगर आप इसे भी करेंगे सिंगल को तो इससे भी हो जाएगा, लेकिन मैं आपको रिकमेंडेड करूँगा कि आप इसे करें। यहाँ पे क्लिक कर दिया है, देखो यहाँ पे रह जाता है, देखिए नीचे यहाँ पे पैरों पास अगर एक क्लिक यहाँ पे कर देंगे तो यहाँ पर भी फिक्स हो जाएगा। तो इसी प्रकार के आपका ये सिलेक्शन बन गया है। अगर आप देखिए यहाँ पे आउटलाइन में अगर देखेंगे ना, अगर आप इसे आउटलाइन में देखेंगे तो इस पर सिलेक्शन आ रहा है। अगर हम इसकी Ctrl J करें ना तो ये देखिए, तो इसे माइनस करते हैं तो ऐसा शेप वहाँ पे पहुँच गया है। लेकिन ये हमें नहीं चाहिए, हमें तो सिर्फ ये वाला चाहिए। तो हम इसे वापस होते हैं और अब हमें वो चाहिए जो हमारा मेन सिलेक्शन है वही चीज़ चाहिए। तो अगर हम कीबोर्ड पे जाएंगे और Ctrl Shift I दबाएंगे तो ये देखिए, तो इसने इसी को सेलेक्ट कर लिया है जो कि हमारा फोटो है और जो हमें चाहिए जिससे हम ऊपर वर्क कर रहे हैं, तो इसने उसी को सेलेक्ट कर लिया है। अगर अब हम Ctrl J करते हैं तो ये देखिए ये उस पर चला जाता है। तो इससे क्या है, हमने एक ही क्लिक में सिलेक्शन को तैयार कर लिया। तो इससे क्या है, हमने एक ही क्लिक में सिलेक्शन तैयार कर लिया है। अब इसे मूव टूल लेंगे और बैकग्राउंड पे जाके छोड़ देंगे। मेरे पास एक बैकग्राउंड है जिसमें मैं इसे बताना चाहता हूँ, तो आपने देख लिया। अगर आप सॉलिड कलर पे फोटोग्राफी करते हो और अच्छे स्टूडियो में फ़ोटो खींचते हो डीएसएलआर कैमरा से, तो आपको एक ही क्लिक में ऐसे बैकग्राउंड चेंज करने की आसानी सर्विस मिल सकती है। ये देखिए, कहीं से लेकर कहीं तक कोई कमी नहीं है इसमें, ये बहुत ही अच्छा चेंज हो गया है। तो मुझे ये बहुत पसंद आया है। अगर आप किसी वैसे फोटोग्राफ में करते हो, जैसे मैं बता देता हूँ आपको, magic wand tool को अगर तुम ऐसे फोटोग्राफ में यूज करते हो तो ये बिल्कुल काम नहीं करेगा। देखो यहाँ पे बिल्कुल सॉलिड कलर नहीं है, कहीं पे है और कहीं पे नहीं है, तो ये ऐसा पकड़ नहीं पाता है इसको। तो इसमें आप यूज ना करें तो बेहतर है। और अगर आप ऐसे फोटो में यूज करते हैं, बता देता हूँ आपको मैं, जैसे यहाँ पे करते हैं, अगर आप देख लीजिए, आप देख लीजिए इस फोटो को। इस फोटो में क्या है, जो पीछे का बैकग्राउंड कलर है ना, वो क्या है, व्हाइट है। इसके अलावा व्हाइट के अलावा आपका कोई भी सॉलिड कलर होता है, ग्रीन होता है, ब्लू होता है, येलो होता है, कोई भी हो, तो इसे magic wand tool से हम कोई क्लिक कर सकते हैं। तो इसे हम magic wand tool से सिलेक्ट करेंगे तो ये देखिए इसने पूरे फोटो को एक साथ करेंगे। अब Ctrl Shift I करेंगे और Ctrl J करेंगे तो ये देख लीजिए आप, हो गया है इसका सिलेक्शन। इसे बंद करेंगे नीचे वाले लेयर को, तो ये देखिए काफ़ी अच्छा हुआ है। तो ये है magic wand tool का काम। अगर हम इस फोटो को भी बैकग्राउंड पर डाल दें और ये पीछे वाली लेयर को ऑफ कर दें तो ये देखिए, तो आप देख सकते हैं इनका जो सिलेक्शन है, इन जो फोटो का सिलेक्शन है वो काफ़ी शानदार हुआ है और इसमें कहीं से लेके कहीं तक कोई कमी नहीं है। अगर आप एक अच्छी फोटोग्राफी करते हैं और आपको ज़्यादा फोटोग्राफी का काम है तो एक आप अच्छा सा सॉलिड बैकग्राउंड लगाएं और उसमें फोटोग्राफी करें और अच्छे डीएसएलआर कैमरा से अच्छी फ़ोटो क्लिक करें तो आपका काम बहुत ही आसान हो सकता है। मान लीजिए कि आपने कोई फ़ोटो आउटडोर में खींची है, चलो मैं आपको आउटडोर की एक फ़ोटो बताता हूँ और उसको कैसे हम क्विकली सिलेक्शन करेंगे वो भी बताता हूँ।
जैसे कि ये मान लीजिए एक आउटडोर फोटो है, अगर हम इस फोटो को यूज करें magic wand tool से, ये तो नहीं हो पाएगी क्योंकि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। अगर हम इसको क्विक सिलेक्शन से करें तो ये इससे हो जाएगी, क्योंकि ये जो पॉइंट होता है उसी के हिसाब से चलती है। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ एक बार, जैसे कि हमने इतना जूम कर लिया है, अगर हम इस क्विक सिलेक्शन को लें और इसका जो साइज है तो आप इसे यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे साइज, इसे आप कितना साइज रखना है वो इससे कर सकते हैं, और इसकी हार्डनेस कितनी रखनी है वो आपके फ़ोटो पर डिपेंड करता है, क्या आपका फ़ोटो का क्या साइज है और क्या रेजोल्यूशन है और क्या स्पेसिंग रखनी है वो आप अपने हिसाब से रखिएगा। देखिए अगर मैं यहाँ से करता हूँ तो इसने कैप को सेलेक्ट कर लिया है और इसने बाकी आउटलाइन को सिलेक्ट नहीं किया है। ठीक इसी प्रकार से अगर मैं आगे बढ़ाता हूँ इसको तो ये देखिए, अब देखिए इसने इसे आउटलाइन को सिलेक्ट कर लिया है। अगर मैं इससे बाहर जाऊँ तो कैसे आऊँगा, तो मैं इस कीबोर्ड से अल्ट की को दबाऊंगा तो यहाँ पे माइनस में बदल गया है, अब ये यहाँ से हटा जाएगा, ये देखिए फिर ये कैप पे आ गया है। ठीक इसी प्रकार से हम इसको छोटा करेंगे, कीबोर्ड की आप इस की से भी इसे छोटा कर सकते हो। ये देखिए, देखो इसने यहाँ पे डेटा कर लिया है, तो हम अल्ट दबाएंगे और इसे छोटा कर लेंगे। ठीक, हम फिर आगे बढ़ाएंगे इसको। जैसे कि यहाँ पे ये हेयर है और ये आउट हो जा रहा है, तो हम इसे अल्ट के साथ दबाएंगे तो ये देखिए बैक हो जाएगा और आपका जो फोटो है मैं उसी को कैप्चर करने की सोचेगा। और ये काफ़ी स्मार्ट टूल है, इसे कि पता चल जाता है कि हमारा फोटो हम किस चीज़ को कैप्चर करना चाहते हैं, तो ये उसी चीज़ को कैप्चर करता है। जैसे कि आपने देख लिया ये पूरा का पूरा फोटो हमारा कैप्चर हो गया है। इसमें क्या है, हम थोड़ा को सिलेक्ट में जाना पड़ेगा और यहाँ पे है रिफाइंड एज, इसको सेटिंग थोड़ी सी अलग सी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्मूथ करना पड़ेगा इस फोटो को और इसका जो फिगर है थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा, थोड़ा सा रेडियस भी बढ़ाना पड़ेगा और इसे ओके कर देंगे। अब इसे हम Ctrl J कर देते हैं और इसे बैकग्राउंड में ले जाकर देखते हैं। जैसे कि हमारे पास ये बैकग्राउंड था, हम इसे ऑफ कर देते हैं इस लेयर को और उसी फोटो को ले आते हैं। मूव टूल लेते हैं और इसे ड्रैग करते हैं और यहाँ पे ले आते हैं। थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ज़्यादा बड़ा दिख रहा है यहाँ पे। आपने इसे देखा, ये काफ़ी हद तक अच्छा है और थोड़ा बहुत कमी दिखती है अगर आपको यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर ऐसे टूल को लेंगे और इसकी थोड़ी सी सॉफ्टनेस फिर से लेंगे और इसका साइज और इसकी हार्डनेस को जीरो करेंगे और फिर आप इस पर वर्क करेंगे तो ये भी सही हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और इसे आप बिल्कुल आसानी से सही कर सकते हो। लेकिन इसमें भी आपको क्विकली ही टाइम मिल गया है और इसमें भी आपने जल्दी कर लिया है। आपको किसी लेसो टूल या मैग्नेटस टूल की ज़रूरत नहीं पड़ी है इसमें, या पेन टूल को यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो आप इस सीख ही गए होंगे कि आपको magic wand tool कैसे यूज करना है और quick tool कैसे यूज करना है। हेलो जनाब, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, अगर आप इसे सुनना पसंद करेंगे तो बेहतर है। बस आपके मुझे कुछ तीस सेकंड या चालीस सेकंड चाहिए।
देखिए, जो भी कोई यूट्यूब ओनर होता है वो अपने वीडियो को बहुत शानदार तरीके से बनाता है। वो जितनी अच्छी बनाता है, वो अपनी जितनी मेहनत होती है, उसके अंदर जितना टैलेंट होता है, वो उसी से मिलके और जितना तन मन धन से उस वीडियो को बनाता है, जो भी उसको आता है सब कुछ उसी में मिला देता है। यानी कि जो भी उसे आता है वो सब कुछ उसी में लगा देता है और उसको अच्छे से अच्छा बनाने की कोशिश करता है। अगर आप विजिटर, जैसे कि आप मान लीजिए, और मैं भी वीडियो देखता हूँ यूट्यूब पे, अगर हम किसी की वीडियो को डिसलाइक करते हैं ना तो वो अच्छा फील नहीं करता, क्योंकि उसने कितनी मेहनत की है वो जानता है, और फिर वो अच्छी वीडियो नहीं बना पाएगा। देखिए, ऐसे मान लीजिए कि हम किसी की वीडियो को डिसलाइक कर रहे हैं तो उसे लगता है यार मैं वीडियो क्या करूं बना के, मेरी वीडियो डिसलाइक हो रही है, कोई पसंद ही नहीं कर रहा है, लोग लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं, मैं ऐसी वीडियो क्यों बनाऊं जिससे लोग डिस्टर्ब हों, और मेरी वीडियो वैसे ज़्यादा चलती भी नहीं है। जिस वीडियो को हम डिसलाइक कर देते हैं उस पर ज़्यादा विजिटर सर्च नहीं कर पाते हैं और ना ही वो सर्च रैंक में एग्जिस्ट हो पाती है। तो मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि आप जो भी वीडियो बनाएँ, कोई भी बनाए, तो आप किसी की वीडियो को जानबूझकर डिसलाइक मत करिए, क्योंकि कोई भी इंसान अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश तो करता ही है, पर वो जितनी उसमें हिम्मत होती है, जो वो सीखता है, इतना ही सीख पाता है और इतनी अच्छी बना पाता है। अगर आप उसकी वीडियो लाइक करेंगे, भले उसकी वीडियो बेकार क्यों ना हो, अगर आप उसे लाइक करेंगे तो उसको लगता है कि मैंने वीडियो अच्छी बनाई थी और मैं इस बार और अच्छी बनाऊंगा ताकि लोग मुझे और पसंद करें और मैं और फेमस हो जाऊँ यूट्यूब पे। तो मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहूँगा कि आप वीडियो को सोच समझ के लाइक किया करें और सोच समझ के डिसलाइक किया करें। अगर आपको वीडियो को डिसलाइक लाइक नहीं करना है तो डिसलाइक ही मत किया करें, क्योंकि हर एक यूट्यूबर यही चाहता है कि उसकी वीडियो पर डिसलाइक बहुत कम आए ताकि उसकी वीडियो की रैंक अच्छी हो। अगर आपको मेरा वीडियो डिसलाइक के लिए है तो आप इसे डिसलाइक कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। अगर आपको कुछ नहीं करना है तो ऐसा ही छोड़ सकते हैं साहब।